बताएं कुशल, कौन से ब्रोकरेजेस की आज PICKS हैं आपके पास?
सर आज PICKS है hdfc securities की तरफ से। यहाँ पर टॉप चार PICKS जो हमने चुनी है उसमें सबसे पहला है इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। यहाँ पर इनकी खरीदारी करने की राय है, एक सौ बारह रुपए के टारगेट देते हुए दिख रहे हैं, सत्रह परसेंट की अपसाइड एक्सपेक्टेड है। अब इसमें ये मान रहे हैं कि भारत का अगर आप देखें तो वन ऑफ द बिगेस्ट ये स्मॉल फाइनेंस बैंकों में से एक है एंड आरबीआई की तरफ से जिस तरह की रिलैक्सेशन माइक्रो फाइनेंस लेंडिंग को लेकर होती हुई दिखी है उससे भी इनको बड़ा फायदा आगे चलकर मिल सकता है। इनफैक्ट एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक लोन बुक में सत्ताईस परसेंट सालाना आधार पर ये एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि यहाँ पर बढ़त हो सकती है और एनआईआर मुनाफे में भी चौबीस से इकतीस परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। एसेट क्वालिटी में भी सुधार ये लगाकर चल रहे हैं, तो इसी वजह से कंपनी का मुनाफा दो सौ इक्यासी करोड़ एफ वाई ट्वेंटी टू में था, ट्वेंटी फाइव तक एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि करीबन हजार करोड़ का मुनाफा कंपनी कर सकती है। दूसरी पिक है गुजरात अल्कलीज एंड केमिकल्स, आठ सौ पचहत्तर रुपए के टारगेट्स दे रहे हैं। अपसाइड पोटेंशियल सत्रह परसेंट का इनको दिख रहा है मौजूदा भाव के हिसाब से, और वो इसलिए क्योंकि घरेलू बाजार में जो डोमेस्टिक कॉस्टिक सोडा मार्केट है उसमें बीस परसेंट का मार्केट शेयर ये ऑलरेडी होल्ड करती है। एंड केमिकल स्पेस में हम देख ही रहे हैं कि एक रिवर्सल के संकेत साफ तौर पर देखने को मिल रहे हैं। कीमतों में जो बढ़त हुई है पिछले दो तीन महीनों में उससे एक बड़ा फायदा मिलेगा आगे चलकर वॉल्यूम्स के लिहाज से, और साथ ही कंपनी की जो अर्निंग्स है उसको लेकर भी बड़ा सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा। और आगे आने वाले कुछ सालों में जो कंपनी का ग्रोथ कैपेक्स है उसमें बहुत ज्यादा बढ़ोतरी नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है कि अब तक जितने कैपेक्स इन्होंने कर चुके हैं उसका फायदा इनको नियर टर्म में मिलता हुआ दिख सकता है। तीसरी पिक यूनाइटेड स्पिरिट्स, यहां पर ग्यारह सौ पंचानवे रुपए के टारगेट से देते हुए दिख रहे हैं। करीबन ग्यारह से बारह परसेंट की अपसाइड आपको मौजूदा भाव से भी आती हुई नजर आ सकती है। एक तो बेहतर प्राइसिंग और साथ ही जो प्रोडक्ट मिक्स है इनका मिड प्रेस्टीज, अपर प्रेस्टीज और लग्जरी प्रीमियम में वहां पर बहुत अच्छी वॉल्यूम ग्रोथ एफ वाई ट्वेंटी थ्री में होती हुई दिखी थी और अब आगे चलकर भी ये कंटिन्यू रहने की उम्मीद लगाकर चल रहे हैं। आय में डबल डिजिट ग्रोथ की उम्मीद है और साथ ही जो यूके और भारत के बीच आगे चलकर एफटीए अगर होता है तो इसमें भी इनको बड़ा फायदा मिल सकता है। इसी वजह से आय में एक तेज उछाल आपको देखने को मिलेगा। और आखिरी पिक है गोदरेज इंडस्ट्रीज पर, गोदरेज ग्रुप की होल्डिंग कंपनी है, सात सौ पैंतीस रुपए के टारगेट्स दे रहे हैं, सत्रह परसेंट की अपसाइड पोटेंशियल यहां पर भी ये उम्मीद है क्योंकि इनका जो कंज्यूमर प्रोडक्ट और साथ ही जो गोदरेज प्रॉपर्टीज के हिसाब से जो रियल एस्टेट कारोबार है वो काफी बेहतर ग्रोथ कर रहे हैं। स्टैंडअलोन कारोबार पर अभी थोड़ी सी रिकवरी के संकेत आगे चलकर आते हुए भी दिख सकते हैं और एक्सपेक्टेशंस ये है कि जो होल्डिंग कंपनी डिस्काउंट है ये आगे चलकर कम हो सकती है और इसी वजह से ये चार PICKS इन्होंने चुने हैं hdfc securities की तरफ से दिवाली brokerage के हिसाब से।
ओके, तो ये है आपके लिए दमदार PICKS आती हुई दिख रही है hdfc securities की तरफ से।